हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है राष्‍ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। थोड़ा सा हम लेट हो गए हैं क्योंकि थोड़ा समय का अभाव था, जिसके कारण हम ये वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे, लेकिन इसको आज ही खत्म कर देंगे, ठीक है। तो इस अधिनियम को जो है वो दो पार्ट में आज की डेट में ही खत्म कर दिया जाएगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है राष्‍ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। यहाँ से दो से तीन नंबर के क्वेश्चन हर साल एग्जाम में जो है वो पूछे जाते हैं, ठीक। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा, शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहूंगा आप सभी को कि अभी जो cg psc pre आपका जो 13 तारीख को है, उसके लिए हमने एक बूस्टर प्लान जो है वो बूस्टर टेस्ट सीरीज वो आयोजित किया हुआ है। तो ये आपको पीडीएफ के माध्यम से जो है वो लेना है, ठीक है। तो ये देखिए पीडीएफ है ये, इसके अंदर में इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम में जो है वो ये बूस्टर टेस्ट सीरीज है, ठीक। तो इसको जो है वो आप नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है वहां पर जो लिंक दिया होता है वहां से जाकर इसको जो है वो आप ले सकते हैं, और पहले कमेंट में इस वीडियो के वहां पर भी इसका लिंक दिया होगा, तो वहां से भी जाकर ले सकते हैं। इसके अंदर 1000 जो है वो क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं, सारे लेटेस्ट क्वेश्चन है, आने की संभावना भी बहुत ज्यादा है, ठीक। और इसका प्राइस भी बहुत ज्यादा नहीं है, 199 में आप लोगों को ये मिल जाएगा, ठीक है। तो जाकर लिंक से इसको जो है वो ले लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पहले कमेंट सेक्शन में जो है वो ये लिंक दिया हुआ होगा, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा जो वीडियो है। तो देखिए राष्‍ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, तो इसका उद्देश्य क्या है, सबसे पहले इसका उद्देश्य देख लेते हैं। तो देखिए इसका उद्देश्य है एक गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए लोगों को वहनीय मूल्यों पर अच्छी गुणवत्ता खाद्यान्न की प-, पर्याप्त मात्रा उपलब्ध कराते हुए उन्हें खाद्य और पोषण सुरक्षा प्रदान करना जो है वो इस राष्‍ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम का जो है वो, अ, क्या है, उद्देश्य है, ठीक। अब इसमें देखिए कवरेज क्या है, तो देखिए कवरेज है लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जिनको हम टीपीडीएस कहते हैं। टीपीडीएस का मतलब क्या होता है, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक। तो लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली को आप टीपीडीएस के माध्यम, मतलब टीपीडीएस बोल सकते हैं, इतना लंबा चौड़ा नाम नहीं बोलना है तो। तो टीपीडीएस जो है वो टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक, के तहत रियायती दरों पर खाद्यान्न प्राप्त करने के लिए ग्रामीण आबादी का 75%, ये एग्जाम में जो है वो आपसे पूछा जा सकता है, तो ये याद रखिएगा <clears throat> कि ग्रामीण आबादी का जो है वो 75% और शहरी आबादी का जो है वो 50% जो है वो शामिल किया गया है। इस प्रकार जो है वो राष्‍ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, जिनको हम, जिसको हम एनएफएसए कहते हैं, मतलब कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, ठीक। तो राष्‍ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम समग्र तौर पर देश की कुल आबादी का 67% हिस्से को जो है वो कवर करती है, ठीक। <clears throat> और ये जो है, ये जो यहाँ पर दिया गया डेटा, ये जनसंख्या के आधार पर है। जैसे ग्रामीण जनसंख्या जितनी भी होगी उसका पचहत्तर प्रतिशत और शहरी आबादी का जनसंख्या जितना भी होगा उसका पचास प्रतिशत, इसको जो है ये कवर करता है, ठीक है। कौन? टीपीडीएस, ठीक, तो याद रखिएगा। अब आते हैं इसके अध्याय एक के अंदर में। तो अध्याय एक जो होता है वो होता है प्रारंभिक। प्रारंभिक में हमेशा क्या होता है, धारा एक, जिसके अंदर में संक्षिप्त नाम, विस्तार और प्रारंभ जो है वो दिया गया होता है। तो इसके अंदर में देखिए संक्षिप्त नाम क्या है इसका, तो इसका नाम है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। संपूर्ण भारत में इसका विस्तार है। प्रारंभ देखिए तो अधिसूचित किया गया था 10 सितंबर 2013 को और 5 जुलाई 2013 को ये प्रवृत्त किया गया था, ठीक है। तो ये दोनों डेट और ये याद रखिएगा, ये भी आईएमपी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। दूसरा जो धारा होता है वो हमेशा क्या होता है, परिभाषाएं। तो इसके अंदर में कुछ प्रमुख परिभाषाएं दिए गए हैं, तो उनमें से कुछ प्रमुख जो है वो यहां पर देख लेते हैं। तो पहला जो है वो आंगनबाड़ी है। आंगनबाड़ी क्या है, तो एकीकृत बाल विकास सेवा स्कीम के अधीन गठित बाल देखरेख और विकास केंद्र अभिप्रीत होता है किससे, आंगनबाड़ी से। तो ये इसकी डेफिनेशन है इसके अनुसार। उसके बाद दूसरा है इसमें केंद्रीय पुल, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, केंद्रीय पुल, तो इसको याद रखिएगा केंद्रीय पुल के बारे में। तो देखिए केंद्रीय पुल क्या है, तो ये एक अनाज का स्टॉक है। केंद्रीय पुल का मतलब क्या होता है, अनाज का एक स्टॉक जो कि केंद्र और राज्य सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदती है, मतलब एमएसपी पे जो है वो खरीदती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली जिसको हम कहते हैं टीपीडीएस, अन्य कल्याणकारी योजना जिसके अंतर्गत आपदा राहत भी आती है, ठीक है, ऐसी अन्य स्कीमों के अधीन आवंटन के लिए इस स्टॉक को जो है वो रखा जाता है। तो केंद्रीय पुल को हमेशा याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तीसरा आता है इसमें पात्र गृहस्थी। गृहस्थी का मतलब होता है परिवार। तो इसके अंदर में कौन-कौन से परिवार आ सकते हैं, तो अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत आने वाले गृहस्थ अभिप्रेत होते हैं इसके, इसके, इसके लिए, ठीक है। तो याद रखिएगा पात्र गृहस्थ मतलब परिवार, तो अंत्योदय, अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत आने वाले गृहस्थ जो है वो इसके अभिप्रेत होते हैं, ठीक। उसके बाद आता है नेक्स्ट उचित दर दुकान, ठीक है। तो उचित दर की दुकानें इसको कहा जाता है। तो आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 की धारा 3 के अधीन जारी किए गए किसी आदेश द्वारा राशन कार्ड धारकों को लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अधीन आवश्यक वस्तुओं का वितरण करने के लिए अनुमति दी गई है। मतलब है यहां पर कि जो उचित दर की दुकानें हैं इनको अधिनियम आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 की धारा 3 के अधीन जो है वो लाइसेंस दिया गया है, किनके लिए, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के लिए, ठीक है। उनके आवश्यक वस्तुओं के वितरण करने की अनुमति मतलब लाइसेंस जो है वो दिया गया है 1955। ये भी थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। आईएमपी टिक कर लेते हैं।
नेक्स्ट है न्यूनतम समर्थन मूल्य, जिसको हम एमएसपी कहते हैं, से केंद्रीय सरकार द्वारा घोषित ऐसा सुनिश्चित मूल्य विपरीत है जिस पर केंद्रीय सरकार और राज्य सरकारों तथा उनके अभिकरण द्वारा केंद्रीय पुल के लिए किसानों से खाद्यान्न प्राप्त किए जाते हैं, जिसको हम न्यूनतम समर्थन मूल्य मतलब एमएसपी कहते हैं। ठीक है, राशन कार्ड, राशन कार्ड क्या होता है? तो देखिए राशन कार्ड से यहां पर डेफिनेशन जो दी गई है वो है कि राशन कार्ड से लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जिसको हम क्या कहते हैं, टीपीडीएस। इसको आप टीपीडीएस के नाम से ही याद रखिएगा। टीपीडीएस का मतलब क्या होता है? टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। ठीक है, तो लक्षित सार्वजनिक प्रणाली के अधीन उचित दर दुकानों से आवश्यक क्रय है, ये सॉरी किराया नहीं है, ये क्रय है। ठीक है, तो याद रखिएगा ये क्रय है, यहां पर सुधार लीजिएगा। क्रय के लिए राज्य सरकार के किसी आदेश का प्राधिकार के अधीन जारी किया गया कोई दस्तावेज से अभिप्रेत है राशन कार्ड का मतलब। ठीक है, इसके बाद आता है लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली उचित दर दुकानों के माध्यम से राशन कार्ड धारकों की आवश्यक वस्तुओं के वितरण की प्रणाली है। ठीक है, इसके बाद आता है स्थानीय प्राधिकारी। स्थानीय प्राधिकारी भी इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी याद रखिएगा। तो स्थानीय प्राधिकारी कौन होता है? तो पंचायत, नगर पालिका, जिला बोर्ड, छावनी बोर्ड, नगर योजना प्राधिकारी और असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा। ये पॉइंट याद रखिएगा। राज्यों में जहां पंचायतें विद्यमान नहीं है वहां पर क्या होता है? तो वहां पर ग्राम परिषद या समिति या ऐसा अन्य कोई निकाय, चाहे वह किसी भी नाम से ज्ञात हो। ठीक, तो इसको याद रखिएगा, ये भी एक आईएमपी पॉइंट है। ये स्टेटमेंट वाले जितने भी क्वेश्चन है उनमें ये जो है वो स्थानीय प्राधिकारी के बारे में पूछा जा सकता है। और असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड, त्रिपुरा, इसके बारे में भी जो है वो पूछा जा सकता है कि यहाँ पर ग्राम परिषद या समिति या ऐसा कोई अन्य निकाय जो वहां पर किसी नाम से ज्ञात हो उसको कहते हैं स्थानीय प्राधिकारी। ठीक, अब आइए अध्याय दो के अंदर में। अध्याय दो में दिया गया है खाद्य सुरक्षा के लिए प्रबंधन या उपबंध। ठीक है, दोनों बोल सकते हो आप। तो खाद्य सुरक्षा के लिए प्रबंध या उपबंध। ठीक, तो धारा तीन आता है इसके अंतर्गत में, अध्याय दो के अंतर्गत में धारा तीन आता है, जिसके अंदर में होता है लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली टीपीडीएस के अधीन पात्र गृहस्थी व्यक्तियों द्वारा सहायता प्राप्त करने का अधिकार। धारा तीन के अंदर में क्या दिया गया है कि टीपीडीएस के अधीन पात्र गृहस्थी को या गृहस्थ व्यक्तियों द्वारा सहायता प्राप्त करने का अधिकार जो है वो धारा तीन के अंतर्गत में दिया गया है। अब इसमें क्या क्या बोला गया है तो वो देखिएगा। देखिए, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली टीपीडीएस के अधीन राज्य सरकार से अनुसूची एक के अनुसार सहायता प्राप्त कीमतों पर प्रति मास या प्रति माह प्रति व्यक्ति पांच किलोग्राम खाद्यान्न प्राप्त करने का हकदार होगा। ठीक है, किसके तहत? तो लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत, जो कि राज्य सरकार के अनुसूची एक के अनुसार सहायता प्राप्त कीमतों पर प्रति माह पांच किलोग्राम खाद्यान्न प्राप्त करने का हकदार होगा। ठीक, इसके बाद यहां पर देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहां पर दिया गया है कि जो राशन कार्ड होते हैं ना उनके कलर, ठीक है, ये लेटेस्ट डेटा है। ठीक, यदि आप लोगों को ऐसा लगता हो कि यहां पर कुछ गलत दिया गया है या हमने कुछ गलत बताया तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताइएगा।
ये लेटेस्ट डेटा है क्योंकि तो अंत्योदय जो होता है उसके अंदर में पीला राशन कार्ड होता है, प्राथमिक जो होता है वो लाल कलर का होता है, सामान्य जो होता है वो सफेद कलर का होता है, एकल निराश्रित जो होता है वो सफेद कलर का होता है, अन्नपूर्णा जो है नीले कलर का होता है। तो अंत्योदय और अन्नपूर्णा खास करके एग्जाम में पूछा जाता है, तो इन दोनों के राशन कार्ड का कलर आपको याद रखना है, ठीक। देखिए लेकिन यहां पर देखिए क्या बोला गया कि पांच किलोग्राम खाद्यान्न जो है वो प्राप्त करने का हकदार होता है सार्वजनिक लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अनुसार। परंतु अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत आने वाले गृहस्थ, जो अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत आने वाले गृहस्थ हैं, उस सीमा तक जो केंद्रीय सरकार उक्त स्कीम में प्रत्येक राज्य के लिए निर्देशित करे, जो कि सूची एक में दिया गया हो, विनिर्देशित का मतलब होता है दिया गया, इस कीमतों पर प्रति मास प्रति गृहस्थ 35 किलोग्राम खाद्यान्न की हकदार होगी। ये किसके तहत है? अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत आने वाले गृहस्थ के लिए, ठीक है। उसके बाद यहां पर दिया है कि पात्र गृहस्थ की हकदारी जो है यहां पर तय की जाती है, ठीक है। उसके बाद ग्रामीण क्षेत्र में जनसंख्या, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया कि 75 प्रतिशत और शहरी क्षेत्रों में जो जनसंख्या है वो 50 प्रतिशत, ठीक है। उसके बाद राज्य सरकार चाहे तो केंद्र सरकार के निर्देशानुसार खाद्यान्न के बदले गेहूं या आटा दे सकती है, जो कि राज्य सरकार करती भी है ऐसा, ठीक है। तो ये धारा तीन के अंतर्गत में दिया गया है, ठीक, तो याद रखिएगा। उसके बाद धारा चार के अंतर्गत बात करते हैं, तो धारा चार के अंतर्गत में देखिए क्या दिया गया है। तो यहां पर दिया गया है गर्भवती स्त्रियों और स्तनपान कराने वाली माताओं को पोषण आहार सहायता। तो आपसे डायरेक्ट यदि पूछा जाए कि धारा चार के अंदर में क्या है, तो धारा चार के अंदर में क्या है, तो गर्भवती स्त्रियों और स्तनपान कराने वाली माताओं को पोषण आहार सहायता, ठीक, तो याद रखिएगा धारा चार। अब देखिए इसमें क्या क्या बताया गया है, तो धारा चार में केंद्र सरकार द्वारा निर्मित की जाएगी। क्या निर्मित की जाएगी केंद्र सरकार द्वारा? तो गर्भ अवस्था और शिशु के जन्म के पश्चात छह माह के दौरान स्थायी आंगनबाड़ी के माध्यम से निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराना और कम से कम छह हजार का ऐसी किस्तों में जो केंद्रीय सरकार द्वारा उपबंध किया गया हो। किसके लिए है? गर्भवती स्त्रियों और स्तनपान कराने वाली माताओं को पोषण आहार के लिए धारा चार के अंतर्गत में ये बातें बताई गई है। इसके बाद आते हैं धारा पांच। अब धारा पांच में देखिए क्या बोला गया, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है तो याद रखिएगा कि बालकों को पोषण आहार सहायता, ठीक है, तो बालकों को पोषण आहार सहायता में क्या बताया गया <clears throat> कि चौदह वर्ष तक की आयु के प्रत्येक बालक की उसकी पोषण संबंधित आवश्यकताओं के लिए निम्नलिखित हकदारी होगी। कितने साल तक के? तो चौदह वर्ष तक के, धारा पांच में बताया गया है। तो ये भी याद रखिएगा, आयु संबंधित जितने भी यहां पर पॉइंट बताए गए हैं, क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं तो फिर आप कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक। तो छह माह से छह वर्ष की आयु के समूह के बालक की दशा में स्थानीय आंगनबाड़ी के माध्यम से आयु के अनुरूप निःशुल्क भोजन जो है वह दिया जाएगा। <clears throat> देखिए, छह मास से छह वर्ष की आयु की समूह के बालक की बात की जा रही है, जिसको आंगनबाड़ी के माध्यम से उसके अनुरूप निःशुल्क भोजन दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बात की गई कि कक्षा आठवीं तक के अथवा छह से चौदह के आयु के समूह के बीच के बालकों की दशा में इनमें से जो भी लागू होता है, स्थानीय निकायों या सरकारों द्वारा चलाए जा रहे सभी विद्यालयों पर सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालय या अवकाश के दिन को छोड़कर प्रत्येक दिन एक बार निःशुल्क दोपहर का भोजन जो है वो दिया जाएगा। ये किसको दिया जाएगा? तो ये छह से चौदह वर्ष के आयु समूह के बच्चों को या कक्षा आठवीं तक के बच्चों को जो है वो दिया जाएगा। ठीक है, एक टाइम का भोजन दिया जाएगा अवकाश को छोड़कर, बाकी प्रत्येक दिन जो है वो निःशुल्क दोपहर का भोजन जो है वो दिया जाएगा। यही बताया गया है धारा पांच बालकों को पोषण आहार सहायता के अंतर्गत में। ठीक, इसके बाद छठवां सॉरी धारा छह के अंदर दिया गया है बालक कुपोषण का निवारण और प्रबंधन। ये याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, और ये इससे पहले जो हमने धारा पांच पढ़ी ये भी एग्जाम में पूछा गया है, तो दोनों जो है वो पूछे गए हैं। दोनों को याद रखिएगा कि बालक कुपोषण का निवारण और प्रबंधन कौन सी धारा में दिया गया है, तो धारा छह के अंदर में। अब यहां पर क्या बोला गया, तो राज्य सरकार स्थानीय आंगनबाड़ी के माध्यम से ऐसे बालकों की जो कुपोषण से ग्रस्त है पहचान करेगी और उनको निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराएगी। अनुसूची दो में पोषण आहार संबंधित मांगों को पूरा किया जाएगा। ठीक, तो याद रखिएगा यह है धारा छह की बात की जा रही है। अब आते हैं अध्याय तीन के अंतर्गत। अध्याय तीन में देखिए क्या बोला गया कि खाद्य सुरक्षा भत्ता, भत्ता मतलब तो आप समझते ही हैं, तो धारा आठ के अंतर्गत बोला गया कि खाद्य सुरक्षा भत्ता प्राप्त करने का अधिकार किसको है, वो यहां पर बताया गया है। क्या बताया गया कि अध्याय दो के अधीन हकदार व्यक्ति जो है को खाद्यान्न या भोजन की हकदार मात्रा का प्रदाय न किए जाने की दशा में ऐसे व्यक्ति संबंधित राज्य से ऐसे खाद्य सुरक्षा भत्ता प्राप्त करने का हकदार होगा। यही जो है वो यहां पर बताया गया है। सिंपल भाषा में लिखा हुआ है, सारी चीजें आप पढ़ेंगे आपको आराम से जो है वो समझ में आ जाएगा। अब इसके बाद में आते हैं अध्याय चार, पात्र गृहस्थ की पहचान। देखिए जो गृहस्थ है मतलब जो परिवार है वो पात्र कैसे होगा, उसकी पहचान के लिए यहां पर बात की जा रही है कि इसके अंदर में अध्याय चार के अंदर में। अब यहां पर अध्याय चार में आता है धारा नौ। धारा नौ के अंतर्गत में आता है लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अधीन जन समुदाय को लाना। देखिए जन समुदाय को लाना का मतलब है जो हमने ऊपर देखा कि शहरी या ग्रामीण जनसंख्या का निर्धारण केंद्र सरकार करती है जनसंख्या आंकड़ों के आधार पर। यही जो है वो धारा नौ के अंतर्गत में बताया गया है। और यहां पर जो कि बोला गया था आप सभी को मालूम होगा कि ग्रामीण आबादी जो भी जनसंख्या होगा उसका पचहत्तर प्रतिशत और जो शहरी आबादी होगा उसका पचास प्रतिशत। यही यहां पर जो है वो बताया गया है पात्र गृहस्थ की पहचान धारा नौ के अंतर्गत में, ठीक है, तो याद रखिएगा।
और जनसंख्या आंकड़ों के आधार पर ही ये लिया जाता है पचहत्तर प्रतिशत और पचास प्रतिशत। इसको हमेशा याद रखिएगा, ये एग्ज़ाम में जो है वो पूछा जाएगा। धारा दस की बात करते हैं। अब यहाँ धारा दस में देखिए क्या बोला गया है। अध्याय चार के धारा दस, पात्र गृहस्थ की पहचान के अंदर में धारा दस, राज्य सरकार द्वारा गृहस्थियों की पहचान। यहाँ पर राज्य सरकार की बात की जा रही है। तो राज्य सरकार क्या करेगी? राज्य सरकार अधिनियम आरंभ होने के तीन सौ पैंसठ दिनों के भीतर जो है वो पहचान करेगी गृहस्थियों की। अंत्योदय के अंतर्गत पात्र हितग्राहियों की पहचान करना और जो बच गए हैं उनको लक्षित, सॉरी, उनको जो है वो लक्षित वितरण प्रणाली के अंतर्गत पहचान करना जो कि बचे हुए हितग्राही हैं। ठीक तो ये तीनों पॉइंट को याद रखिएगा कि राज्य सरकार द्वारा गृहस्थियों की पहचान कैसे की जाएगी। तो राज्य सरकार अधिनियम आरंभ होने के तीन सौ पैंसठ मतलब एक साल के भीतर में पहचान करेगी। अंत्योदय के अंतर्गत पात्र हितग्राहियों की पहचान करेगी। लक्षित वितरण प्रणाली के तहत या लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत जो है वो उनकी पहचान करेगी जो कि बच गए हैं, जो बचे हुए हितग्राही हैं उनकी। तो याद रखिएगा धारा दस के अंदर में क्या बताया गया है। धारा ग्यारह की बात करते हैं। धारा ग्यारह, पात्र व्यक्तियों की सूची का प्रकाशन और प्रदर्शन। देखिए, जो पात्र पाए जाएँगे उनकी सूचियों का जो है वो क्या किया जाएगा, प्रकाशन और प्रदर्शन जो है वो किया जा सकता है, वो धारा ग्यारह के अंदर में बताया गया है। यहाँ पर बोला गया कि राज्य सरकार पहचान की गई पात्र गृहस्थियों की, गृहस्थियों का देखिए मतलब होता है परिवार, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा हमेशा, कंफ्यूज मत होइएगा। राज्य सरकार पहचान की गई पात्र परिवारों की सूची सार्वजनिक क्षेत्र में लगाएगी और उसे प्रमुख रूप से प्रदर्शित भी करेगी, जो कि पात्र पाए जाएँगे। कैसे पात्र पाए जाएँगे? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कैसे पात्र पाए जाएँगे, राज्य सरकार द्वारा परिवारों की पहचान। इसमें जो जो क्या किए जाएँगे, आ, जिन जिनकी पहचान जो है वो सही होगी उनकी जो है वो पात्र, उन्हीं को कहते हैं पात्र, उनकी जो है वो धारा ग्यारह के अंतर्गत में सार्वजनिक क्षेत्रों में जो है वो उन परिवारों का जो है वो आ, उनको लगाया जाएगा और उसको प्रमुख रूप से प्रदर्शित भी किया जाएगा, ये बताया गया धारा ग्यारह के अंतर्गत में। अब आते हैं अध्याय पांच, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार, मतलब टीपीडीएस में सुधार की बात की जा रही है। तो यह बोला गया धारा बारह के अंतर्गत में कि लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार, ठीक है। तो इसमें क्या बोला गया अब सुधार में, तो देखते हैं, देखिए क्या क्या सुधार कर सकते हैं यहाँ पर, वो बताया गया है धारा बारह के अंदर में, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार के अंतर्गत में। तो यहाँ पर बताया गया कि केंद्रीय और राज्य सरकार इस अधिनियम में उनके लिए जो है वो भूमिका या अनुरूप लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में आवश्यक सुधारों का जिम्मा लेने का प्रयास करेगी। अब ये जो जिम्मा लेने का प्रयास करेगी, इसमें क्या क्या जो जिम्मा जो है वो ले सकती है या उनको सुधार सकती है, तो केंद्रीय और राज्य सरकार लक्षित वितरण प्रणाली में सुधार करेगी। कंप्यूटरकृत और डिजिटल करना, मतलब कि कंप्यूटराइज करना उनके डेटा को और डिजिटल करना, जिससे उसमें सुधार किया जा सकेगा। आधार और बायोमेट्रिक किया जाए ताकि उनकी पहचान सुनिश्चित हो पाए अच्छे से, जो कि पात्र होंगे तो उनका आधार और उनका बायोमेट्रिक किया जा सकता है। उचित मूल्य की दुकानों हेतु पंचायत या कोऑपरेटिव सोसाइटी या महिला समूह को प्राथमिकता दिए जाए, ठीक है, तो ये यहाँ पर सुधार किया जा सकता है। खाद्यान्न में विविधता की जाए, जो खाद्यान्न उनको जो है वो दिया जाता है उसमें विविधता मतलब उसमें चेंजेस किए जाए मौसम के अनुसार, ठीक है, या फिर उनमें चेंज कुछ ना कुछ किया जाए, ये जो है वो कर सकते हैं। विविधता का मतलब ये होता है। और खाद्यान्नों के बदले नकदी, मतलब कि यदि उनको खाद्यान्न के बदले में कुछ नकदी हो या कुछ कूपन हो, इस प्रकार का जो है वो प्रक्रिया या सुधार जो है वो कर सकती है, ये बताया गया है। लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार की बात की गई है धारा 12 के अंतर्गत में, ठीक है। तो ये सारे पॉइंटों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उसके बाद आते हैं अध्याय छह। अध्याय छह देखिए बहुत ही सिंपल है और एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है अध्याय छह महिला सशक्तिकरण के बारे में, जो कि धारा तेरह के अंतर्गत में दिया गया है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सबसे इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा। देखिए अब यहां क्या बोला गया कि महिला सशक्तिकरण के अंदर में कि धारा तेरह राशन कार्ड जारी किए जाने के प्रयोजनों के लिए 18 वर्ष या उससे अधिक आयु की स्त्रियों का गृहस्थी का मुखिया होना, मतलब कि जो महिला घर में बड़ी है या 18 वर्ष से अधिक आयु की है वो जो है वो गृहस्थ मतलब परिवार की मुखिया मानी जाएगी राशन कार्ड के अंदर में, ठीक है, वो यहां पर बताया गया है। अब देखिए यहां पर और क्या बोला गया, तो यहां पर बोला गया कि प्रत्येक पात्र गृहस्थ में वरिष्ठ स्त्री जिसकी आयु 18 वर्ष से कम ना हो, राशन कार्ड जारी किए जाने के प्रयोजनों के लिए गृहस्थ की मुखिया होगी। 18 वर्ष से अधिक आयु की होनी चाहिए, ठीक है, और इनसे मतलब कि जो महिला होंगी वही जो है मुखिया कहलाएंगी। मान लो घर में कोई पुरुष है जो कि सीनियर है या घर के बड़े हैं, वो नहीं होंगे। जो महिला होंगी और 18 वर्ष से अधिक आयु की होंगी और सीनियर होंगी घर में, वो जो है वो इस राशन कार्ड के तहत गृहस्थ की मुखिया कहलाएंगी। अब यहां दूसरे पॉइंट में कहा गया कि जहां किसी गृहस्थ या गृहस्थी में कोई स्त्री 18 वर्ष या उससे अधिक आयु की नहीं है, किंतु 18 वर्ष से कम आयु की महिला सदस्य है, वह गृहस्थ का वरिष्ठ पुरुष जो है वह राशन कार्ड जारी किए जाने के प्रयोजनों के लिए गृहस्थ का मुखिया होगा। देखिए यदि कोई महिला आपके घर में है, वो 18 वर्ष से कम की है, तो जो पुरुष सदस्य होंगे, जो बड़े होंगे, वो जो है वो मुखिया बन जाएंगे। लेकिन जब वो 18 वर्ष से अधिक की हो जाएंगी, जो महिला है, सदस्य है घर की, तो वो जो है राशन कार्ड में घर की मुखिया कहलाएंगी बाद में, ठीक है, जब 18 वर्ष से अधिक की हो जाएंगी। तो यही बात यहां पर जो है वो बताया गया है, ठीक है। देखिए बुक की भाषा या अधिनियम की भाषा के अंतर्गत में बहुत सारे डिफिकल्ट वर्ड होते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर उनको जो है वो बड़े सिंपल वर्डों में जो है वो यहाँ पर लिख दिया है, तो आप अच्छे से जो है वो इसको कवर कर सकते हैं।
सातवां जो है वो है अध्याय सात, शिकायत निवारण तंत्र। शिकायत निवारण मतलब शिकायतों का निवारण करना, उसका जो है वो प्रक्रिया। यहाँ अध्याय सात के अंदर में धारा चौदह से स्टार्ट होती है, ठीक। तो धारा चौदह के अंदर में आंतरिक शिकायत निवारण तंत्र, आंतरिक का मतलब होता है विभाग ही, जो विभाग काम कर रहा है उसके अंदर ही, तो आंतरिक विभाग शिकायत निवारण तंत्र ये आता है धारा चौदह के अंतर्गत में, ये भी एक आईएमपी है। तो प्रत्येक राज्य सरकार एक आंतरिक शिकायत निवारण तंत्र जिसके अंतर्गत कॉल सेंटर, हेल्पलाइन, नोडल अधिकारियों की नियुक्ति किया जाना, ऐसे अन्य तंत्र जो विहित किए जाएं स्थापित करेगी। ये होता है आंतरिक, आंतरिक धारा चौदह के अंतर्गत में आंतरिक विभाग, आंतरिक शिकायत निवारण तंत्र, मतलब कि विभाग जो है वो अपने ही विभाग में जो है वो ये प्रक्रिया कर सकती है, ठीक है, जिसके अंदर में वो एक हेल्पलाइन नंबर जारी कर सकती है, ठीक है, नोडल अधिकारी को नियुक्त कर सकती है, कॉल सेंटर के अंतर्गत में जो है वो उस शिकायत का निवारण कर सकते हैं, ठीक। तो ये आता है धारा चौदह के अंतर्गत में, ये हो गया आंतरिक शिकायत निवारण तंत्र। इसके बाद जब यहां पर नहीं होता शिकायत का निवारण तो क्या आता है धारा पंद्रह के अंतर्गत में जिला शिकायत निवारण तंत्र। जब आपका धारा चौदह आंतरिक निवारण तंत्र से उस शिकायत का निपटारा नहीं होता कॉल सेंटर के माध्यम से, हेल्पलाइन के माध्यम से, नोडल अधिकारियों के माध्यम से, तब आता है धारा पंद्रह जिला शिकायत निवारण केंद्र, जिसमें डीजीआरओ बैठते हैं। कौन बैठते हैं ये याद रखिएगा, डीजीआरओ, ठीक है। राज्य सरकार प्रत्येक जिले के लिए अध्याय दो के अधीन हकदार खाद्यान्नों या भोजनों के वितरण संबंधित विषयों में व्यथित व्यक्ति की शिकायत के शीघ्र और प्रभावी निवारण के लिए जिला शिकायत निवारण अधिकारी होगा, ठीक है। यदि वो धारा चौदह के अंतर्गत में उसकी समस्याओं का निवारण नहीं हो रहा है तो वो जिला शिकायत निवारण केंद्र, सॉरी, जिला निवारण शिकायत निवारण अधिकारी मतलब डीजीआरओ के अधीन जो है वो शिकायत कर सकता है, जहां पर शीघ्र निवारण जो है वो किया जा सकता है। तो ये धारा पंद्रह के अंतर्गत में जिला शिकायत निवारण अधिकारी बताया गया है, ठीक है। इसके बाद यहां पर भी नहीं होगा तो क्या आएगा, धारा सोलह आएगा। धारा सोलह में क्या बताया गया अब, राज्य खाद्य आयोग, मतलब कि जिला शिकायत निवारण अधिकारी के पास से यदि नहीं हो रहा है तो राज्य खाद्य आयोग जो है वो यहां पर जो है वो निवारण होगा ही होगा, ठीक। तो यहां पर क्या बताया गया, प्रत्येक राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा इस अधिनियम के कार्यवाहन को मॉनिटर करने का और उसका पुनर्विलोकन करने के प्रयोजनों के लिए एक राज्य खाद्य आयोग का गठन करेगी। किसके माध्यम से करेगी ये पूछा जाएगा एग्जाम के अंदर में, तो यहां पर नोट डाउन करिए, प्रत्येक राज्य सरकार अधिसूचना के माध्यम से राज्य खाद्य आयोग का जो है वो गठन करेगा, ठीक। अब देखिए राज्य आयोग निम्नलिखित से मिलकर बनेगा, कैसे कैसे मिलकर बनेगा, तो यहां पर एक अध्यक्ष होगा, पांच अन्य सदस्य होंगे और सदस्य सचिव होगा जो राज्य सरकार का इस राज्य में संयुक्त सचिव का एक अधिकारी होगा। तो ये देखिए यहां पर जो है वो इसके सदस्यों की बात जो की जा रही है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा कि एक अध्यक्ष होगा, पांच अन्य सदस्य होंगे और सचिव होगा, जो कि राज्य सरकार में संयुक्त सचिव या एक अधिकारी होगा। ठीक, अब यहाँ पर बात की जा रही है कि कम से कम दो स्त्रियाँ होंगी। ये जो इतना जो बताया गया है कि राज्य आयोग किससे मिलकर बनेगा, तो अध्यक्ष, पाँच अन्य सदस्य और सचिव। अब इसमें क्या बोला जा रहा है कि कम से कम दो जो है वो स्त्रियाँ होंगी, चाहे वह अध्यक्ष सदस्य या सदस्य सचिव हो। अध्यक्ष भी हो सकती हैं, सदस्य भी हो सकती हैं या सदस्य सचिव भी हो सकती हैं, तो दो कम से कम स्त्रियाँ होनी चाहिए। अब यहाँ पर उसके तुरंत बाद एक पॉइंट और कहता है कि परंतु उसमें एक अनुसूचित जाति और एक व्यक्ति अनुसूचित जनजाति का होगा, चाहे वह अध्यक्ष, सदस्य या सदस्य सचिव हो। ठीक, तो ये पॉइंटों को याद कर लीजिएगा। एग्जाम में स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में ये पूछा जाएगा आपसे एग्जाम के अंदर में। इस टाइप के क्वेश्चन अभी तो नहीं पूछे गए हैं, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएँगे, तो इनको जो है वो थोड़े अच्छे से पढ़ लीजिए। यहाँ पर ये क्वेश्चन आएँगे और ये धारा बहुत बड़ा धारा नहीं है, मतलब सॉरी ये, ये जो अधिनियम है ये बहुत बड़ा अधिनियम नहीं है, इसको आप आसानी से और सिंपल भाषा में याद कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब जो अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की नियुक्ति निम्नलिखित ऐसे व्यक्तियों में से की जाएगी, तो कौन जो है वो अध्यक्ष, सदस्य और जो है वो बन सकता है? तो देखिए, अखिल भारतीय सेवाओं या संघ राज्य की किन्हीं अन्य सिविल सेवाओं के सदस्य या रह चुके हैं या जो संघ और राज्य के अधीन कोई सिविल पद धारण किए हैं और जिन्हें कृषि, सिविल, आपूर्ति, पोषण, स्वास्थ्य, खाद्य संबंधित नीति का लोक प्रशासन में व्यापक ज्ञान और अनुभव प्राप्त हो, तो ऐसे व्यक्ति जो है वह अध्यक्ष और सदस्यों के रूप में शामिल हो सकते हैं। सार्वजनिक जीवन में ऐसे विख्यात व्यक्ति जिन्हें कृषि, विधि मतलब कानून, मानवाधिकार, समाज सेवा, प्रबंधन, पोषण, स्वास्थ्य, खाद्य संबंधी नीति या लोक प्रशासन में व्यापक और अनुभव प्राप्त हो, तो वो भी जो है वो सदस्य और अध्यक्ष बन सकते हैं। जिनके पास खाद्य और पोषण संबंधित अधिकारों में सुधार लाने से संबंधित कार्य का कोई प्रमाणिक रिकॉर्ड हो, वो भी जो है वो इसके सदस्य नियुक्त या अध्यक्ष नियुक्त किए जा सकते हैं। ठीक, अध्यक्ष जो होंगे और प्रत्येक अन्य सदस्य उस तारीख से जिनको वह पद या जिसको वह पद ग्रहण करता है पाँच वर्ष तक होंगे। जो अध्यक्ष और अन्य सदस्य होंगे, जो तारीख होगा जहाँ पर वो पद ग्रहण करते हैं उससे पाँच वर्ष तक के लिए वो रहेंगे। परंतु कोई भी व्यक्ति अध्यक्ष या अन्य सदस्य के रूप में पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने के पश्चात पद धारण नहीं कर पाएगा। मतलब कि यदि उसने तिरसठ वर्ष की उम्र में किया है तो वो पाँच वर्ष तक नहीं कर पाएगा, ये याद रखिएगा, वो सिर्फ पैंसठ वर्ष तक ही कर पाएगा। ठीक है, इसलिए यहाँ पर बोला गया है या तो पाँच वर्ष या तो पैंसठ वर्ष की आयु तक जब वो पद ग्रहण करे तो। ठीक है, तो ये बातों को ध्यान में रखिएगा। अब इसके जो कार्य होंगे वो क्या होंगे, तो देखिए, जिला आयोग की अपीलों की सुनवाई करना, किसको?
राज्य खाद्य आयोग किसकी सुनवाई करेगा? जिला आयोग की अपीलों की सुनवाई। देखिए, जिला शिकायत निवारण अधिकारी के पास में भी जो केस गया हो या वाद गया हो, वहां पर भी अगर वह निवारण नहीं कर पाता तो जिला आयोग की अपीलों की सुनवाई कौन करेगा? राज्य खाद्य आयोग। ठीक है, अधिनियम के क्रियान्वयन, उनकी मॉनिटरिंग, राज्य सरकार को सलाह देना, ये सारा काम किसका होगा? राज्य खाद्य आयोग का होगा। एक वार्षिक रिपोर्ट जो है वो राज्य खाद्य आयोग तैयार करेगी। ठीक है, तो ये सारे कार्य जो है किनके हैं? राज्य खाद्य आयोग के। ठीक, अब आगे चलते हैं, धारा सत्रह। धारा सत्रह में क्या बताया गया है वो देखते हैं। तो धारा सत्रह में बताया गया है राज्य आयोग के अध्यक्ष, सदस्य, सदस्य सचिव और अन्य कर्मचारी के वेतन और भत्ते। वो किसमें बताया गया? धारा सत्रह, राज्य आयोग के सदस्य, सदस्य, सचिव, अन्य कर्मचारी, उनके वेतन और भत्ते। तो राज्य सरकार अन्य सदस्यों, सदस्य सचिव, सहायक कर्मचारी के वेतन और भत्तों तथा राज्य आयोग के उचित कार्यकरण के लिए अपेक्षित अन्य प्रशासनिक एवं उनका उपबंधन करेगी। ठीक है, तो उपबंध करेगी किसके लिए? ये सब चीज के लिए, ठीक, वेतन और भत्तों के लिए, धारा सत्रह के अंतर्गत में। अब धारा अट्ठारह के अंतर्गत में क्या बोला गया कि राज्य आयोग के रूप में कार्य करने के लिए आयोग का निकाय को अभिहित किया जाना। मतलब देखिए यहां पर सीधा सीधा बोला गया कि राज्य सरकार आवश्यकता अनुसार अधिसूचना द्वारा किसी आयोग को राज्य आयोग की तरह कार्य करने की शक्ति दे सकता है। देखिए मतलब कि कोई रीजनल बॉडी है, आयोग है कोई, उसको जो है वो राज्य आयोग की तरह कार्य करने की शक्ति कौन दे सकता है? राज्य सरकार। बस यही यहां पर धारा अट्ठारह में जो है वो बताया गया है। ठीक है, धारा उन्नीस में क्या बताया गया? संयुक्त राज्य खाद्य आयोग। ये जो संयुक्त राज्य खाद्य आयोग है ये क्या है? तो केंद्रीय सरकार के अनुमोदन से दो या दो से अधिक राज्यों का एक संयुक्त राज्य खाद्य आयोग हो सकेगा। बस इतना ही यहां पर बताया गया है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट में टिक कर लीजिएगा। ये एग्जाम में 110% आने वाला है कि धारा 19 के अंदर में संयुक्त राज्य खाद्य आयोग, इसमें क्या बोला गया कि केंद्रीय सरकार के अनुमोदन से दो या दो से अधिक राज्यों का एक संयुक्त राज्य खाद्य आयोग हो सकेगा। धारा 19 के तहत यह बताया गया है। ये 110% आपके एग्जाम में इस बार आने वाला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टिक कर लीजिएगा। धारा 20, जांच से संबंधित शक्तियां किसकी? राज्य आयोग की। जांच से संबंधित शक्तियां क्या होंगी, ये धारा 20 में बताया गया है। तो देखिए क्या होंगी, तो राज्य आयोग को संहिता 1908 के अधीन किसी वाद विचारण करते समय सिविल न्यायालय की शक्ति होती है। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में जो है वो ये पूछा जा सकता है, याद रखिएगा कि उनको किसकी शक्ति प्राप्त होती है 1908 के संहिता के अनुसार, तो सिविल न्यायालय की शक्ति प्राप्त होती है। ठीक है, दस्तावेज मंगाने की शक्ति प्राप्त होती है, शपथ पत्रों में साक्ष्य ग्रहण करने की शक्ति होती है, किसी न्यायालय या कार्यालय से दस्तावेज मंगवाने की शक्ति होती है। ये किसकी होती है? राज्य आयोग की। ये उनके पास में क्या होता है? जांच संबंधित शक्तियां होती हैं उनकी, किनकी, राज्य आयोग की। तो यहां तक हमने आज कर लिया, ये था धारा 20 तक। इसके बाद के धारा हम जो है वो पार्ट टू में कवर करेंगे, जो कि आज रात तक अपलोड कर देंगे, ताकि हमारा ये अधिनियम जो है वो खत्म हो जाए। ठीक, तो आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगे तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा। ठीक है, जो भी पॉइंट यहाँ पर कम ज्यादा होते हैं, आपको कुछ लगता है तो वो भी नीचे जो है वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। और इस गलती के लिए मैं माफी चाहूंगा कि हम जो है वो थोड़े लेट हो गए हैं। ठीक है, देखिए बहुत सारे पर्सनल रीजन भी थे लेट होने के लिए, वीडियो नहीं बना पाने के। ठीक, तो उसके लिए मैं माफी चाहूंगा आप सभी से। लेकिन अभी अगर हमने बना दिया है तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए। पीडीएफ जो है वो टेस्ट सीरीज वालों को दे दिया जाएगा। आप भी जो है वो स्क्रीनशॉट ले लेकर जहां पर आपको लगता है वहां से आप जो है वो उसके नोट्स जो है वो बना सकते हैं। ठीक है, सिंपल शब्दों में। और ये CG बूस्टर जो है वो हमारा टेस्ट सीरीज, इसको लेने के लिए नीचे लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में, तो जाकर जरूर लीजिएगा। तेरह तारीख को आपका एग्जाम है, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। ठीक, तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय।